नमस्कार, Sangeeta's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सिखाऊंगी ढाबा स्टाइल चिकन बनाना। तो इसके लिए ये मैंने आधा किलो चिकन ले लिया था और चिकन को मैंने मैरिनेट कर दिया लहसुन अदरक के पेस्ट के अंदर, थोड़ा सा नमक हल्दी डाल के। तो पहले हम लोग ये जो मैरिनेटेड चिकन है इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे और उसके लिए मैं थोड़ा सा ये कलर का भी यूज़ करूँगी ताकि ये थोड़ा सा तंदूरी और वैसा जो हम लोग ढाबे में खाते हैं वो कलर इसके अंदर आ जाए। कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप ना भी डालें, लेकिन मैंने सोचा कि थोड़ा सा हम वो ही लुक देते हैं। और ये देखिए, करीब ये 2 घंटे से मैंने मैरिनेशन पे इसको रखा हुआ था। तो अब हम इस पीसेस को इसके अंदर कढ़ाई में डाल के फ्राई करेंगे। अब ये देखिए, ये चिकन एकदम बढ़िया फ्राई हो गया है। तो बस अब इसको गैस को मैं करूंगी बंद और एक नए पैन में हम शुरू करते हैं मसाला बनाना। अब देखिए, ये दूसरे पैन में मैं डालूंगी ये प्याज, जो मैंने 2 प्याज ली थी और 2 प्याज को बारीक चॉप कर लिया। और ये जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो मैं इसके अंदर डालूंगी ये लहसुन अदरक का पेस्ट। करीब 2 इंच अदरक है इसके अंदर और एक पूरा बड़ा लहसुन है। और बस फिर हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो भुनने देते हैं प्याज को। अब ये देखिए, प्याज जब आपकी गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इसके अंदर डाल दीजिए थोड़ी सी ये साबुत मिर्च। मैंने लगभग 4 साबुत मिर्च और थोड़ा सा तेजपात का पत्ता डाला है, क्योंकि गरम मसाला मैंने बिल्कुल ही बढ़िया बारीक पीस लिया है, जिसके अंदर है बड़ी इलायची, हरी इलायची, काली मिर्च और लौंग, जावित्री, सबको मैंने होममेड एक मीट मसाला जैसे होता है वैसा बना के रखा है। तो जब ये ब्राउन हो जाए आपकी, तब आप डाल दीजिए ये लहसुन अदरक का पेस्ट। अब हम इसको फिर से भूनेंगे। इसमें मैं टमाटर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करूंगी। हाँ, हम कलर के लिए देगी मिर्च डालेंगे और जब ये भुनेगा तो मैं डालूंगी इसके अंदर दही।
अब ये देखिए लहसुन अदरक भी भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैं डालूंगी इसके अंदर थोड़ा नमक। हम नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने मैरिनेशन के टाइम पे भी डाला था। और ये सारा मैं डाल दूंगी, ये है मेरा गरम मसाला। और मैं साथ में डालूंगी ये देगी मिर्च। देगी मिर्च भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ये तेज़ नहीं होती, तो सिर्फ कलरिंग के लिए होती है ये। ये देखिए, और इस टाइम पे मैं डाल दूंगी इसके अंदर लगभग आधा कटोरी दही। अब ये देखिए ये मसाला मेरा भुन चुका है और आप साइड से देख सकते हैं कि तेल भी छोड़ दिया है इसने। और इसको 2 मिनट के बाद मैं ट्रांसफ़र करूंगी मेरे इस भुने हुए चिकन के अंदर। ये देखिए ये भुना हुआ चिकन है, इसके अंदर अब मैं डालूंगी ये ग्रेवी। तो चलते हैं, ग्रेवी डालने के बाद आपको बताती हूँ आगे का प्रोसेस। अब ये मैंने ग्रेवी इसके अंदर डाल दी है, बिल्कुल बढ़िया भुन गई है। ये बहुत ही क्विक अच्छा बनने वाला चिकन है, इसको कोई रेजिस्ट नहीं कर सकता। ऑलरेडी बिल्कुल भुना हुआ है, मैरिनेटेड है। ये देखिए, और इसके अंदर गरम मसाला, हरी इलायची, बड़ी इलायची सब कुछ डला हुआ है और साथ में डला हुआ है दही। मैंने टमाटर का यूज़ नहीं किया है। अब इस पॉइंट पे हम इसको थोड़ा सा पानी डाल के आंच को धीमे करके 15 मिनट के लिए दम होने के लिए रख देंगे। अब देखिए थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी पानी, लगभग आधा गिलास, क्योंकि चिकन का अपना भी पानी होता है। और इसको अब हम लिड लगा के दम होने के लिए रख देते हैं। और अब हम मिलेंगे 15 मिनट के बाद। अब लगभग 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए चिकन हमारा हो गया बिल्कुल तैयार और सारा ऑयल छोड़ दिया है। तो बस हम देख लेते हैं ये चिकन गल गया है कि नहीं। ये देखिए कितना बढ़िया ये चिकन गल गया है। तो बस अब हमारे को करनी है इसकी प्लेटिंग। चलिए चलते हैं अब प्लेटिंग की तरफ।
अब ये देखिए, ये हमारा बढ़िया ढाबा स्टाइल चिकन हो गया तैयार। और बस अब हम इसके अंदर डालेंगे धनिया। वाह, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और इसको अब आप डालिए धनिया और ये रेडी टू सर्व है। रुमाली रोटी और किसी भी बढ़िया तंदूरी रोटी के साथ आप इस डिनर को ले सकते हैं। Thanks for watching my video. Do like and subscribe if you love my videos.